नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो tradingview का एक नया अपडेट आया हुआ है चार्ट के टाइप के ऊपर, उसको हम यहाँ पे समझेंगे कि अगर हम उसको यूज़ करते हैं तो वो हमें कैसे काम आ सकता है और हमारे डेली ट्रेडिंग में हम उसको कैसे यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप इस चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर करना। तो इसका जो न्यू अपडेट आया हुआ है वो है यहाँ पे वॉल्यूम के कैंडल के ऊपर है। अगर यहाँ पे आप देखते हो तो ये आपको देखने को मिल रहा है introducing the volume candle a new chart type. तो जहाँ पे आपको अगर इसको चेंज करना है, ये कैंडल है तो यहाँ पे आपको different types of the candle मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आप करोगे ये क्लिक वॉल्यूम कैंडल, तो आपके पास यहाँ पे आ जाता है कि ये आपके वॉल्यूम के हिसाब से कैंडल बता रहा है, यानी कि जितना ज़्यादा वॉल्यूम होगा वो कैंडल का साइज़ आपको यहाँ पे बड़ा होगा, तो आपको इजीली दिख जाएगा कि क्योंकि ये सपोर्ट के पास है, यहाँ पे सेलिंग आया था, सेकंड कैंडल में वॉल्यूम आ गया था, तो बैक टू बैक दो वॉल्यूम से ये जो पूरा यहाँ पे हाँ वॉल्यूम के साथ जो सेलिंग आया था उसको एब्जॉर्ब करके यहाँ पे होल्ड कर रहा है। तो यहाँ से आपको देखने को मिल रहा है ये मार्केट ऊपर सस्टेन कर रहा है। फिर से यहाँ पे आपको वॉल्यूम देखने को मिला है या ये कैंडल पे, और जैसे ही कंसोलिडेशन किया एक दो और तीन और ये लास्ट का कैंडल, यहाँ पे आपको देखने को क्या इजीली मिल जाता है कि हाँ यहाँ पे जो वॉल्यूम है उसकी वजह से, जैसे यहाँ पे शॉर्ट बना था, ये कैंडल में आपको बाइंग देखने को मिला है, यहाँ पे इंगल्फ किया है और बाइंग भी आपको एक सपोर्ट कर रहा है जो आपको दिख रहा है। सेकंड आपका ये बाइंग आया हुआ है, ब्रेकआउट के बाद यहाँ पे दो कैंडल में वॉल्यूम इंक्रीज हुआ है, तो वो एक आपको एक इजीली आइडेंटिफाई करता है कि हाँ चार्ट पे कि यहाँ से आप बाय कर सकते हो। तो यहाँ पे जो अपडेट दिया था उसको हम यहाँ पे कंफर्मेशन कर ले कि ये किसको यहाँ पे यूज़ हो सकता है। तो जैसे ही आप यहाँ पे न्यू अपडेट में क्लिक करोगे, नीचे स्क्रॉल करके देखना है तो ये आपको लिखा हुआ मिलता है कि please note that the new chart type is available to user with a premium subscription और द हायर वन। पर अगर हमें इसको फ्री में यूज़ करना है तो अगर आप Zerodha के यूज़र हो तो आपको भी यहाँ पे ये फैसिलिटी दिया जाता है, जहाँ पे आप ये देखोगे सब टाइप्स यहाँ पे देखने को मिल रहा है। ये tradingview से भी यहाँ पे आपको थोड़ा ज़्यादा मिल जाता है। तो जैसे यहाँ पे आप आके ये वॉल्यूम आप करते हो कैंडल, तो आपको सिमिलर वही आपको ये जगह पे मिल जाएगा। यहाँ पे वॉल्यूम के हिसाब से कैंडल का साइज़ भी चेंज होता है और आप इसको यहाँ पे उसको स्टडी के लिए यूज़ कर सकते हो। तो एक आप इसमें क्या कर सकते हो, ऐसा कोई भी कैंडल जब बनता है सपोर्ट या रेजिस्टेंस के पास बनता है तो एक आप उसको कंफर्मेशन के लिए ले सकते हो कि हाँ अब इसके ऊपर होल्ड किया। जैसे कि ये कैंडल था, बाय आया था, उसके बाद में कंटिन्यू सेलिंग आया, तो आपको यहाँ पे क्या करना है, एक सिंपल लाइन ड्रॉ करके रखना है कि जब इसके ऊपर क्लोजिंग देगा तब हम उसको एंटर करेंगे। तो आप देखोगे यहाँ पे भी वॉल्यूम आया था और ये कैंडल, ये कंफर्मेशन का एक वॉल्यूम था यहाँ पे जो आपको मार्केट ऊपर जाते हुए दिखा। नीचे में भी सिमिलर रहता है, कभी भी यहाँ पे कोई भी बड़ा सेल आई सेलिंग आया होता है उसके नीचे आपको सेल करना रहता है। तो कभी भी चार्ट में देखेंगे जैसे ये कैंडल के नीचे आया, उसके लो के नीचे एक अच्छा सा सेलिंग देखना चाहिए। तो जहाँ पर ये दो कैंडल में दिख रहा है तो आप इसको यहाँ पे प्रीवियसली जो स्विंग हाई रहता है उसको एसएल करके रख सकते हो और आप होल्ड कर सकते हो। तो ये बहुत ही सिंपल रहता है वॉल्यूम कैंडल को एनालिसिस करना और उसको आपके चार्ट के हिसाब से यूज़ करना। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि ये छोटा सा वीडियो पसंद आया होगा। अच्छा लगा तो दोस्तों लाइक एंड शेयर जरूर करना। थैंक यू, मिलते हैं नए वीडियो में। Take care, bye bye.